कि अ्युक्ता के थ्याये में आप सभी का स्वागत है आज के अध्याय का नाम जो रूप संदर्शन योग तो प्रियोजन क्या है वहाँ सब्सक्रेंध इसी के साथ आगे बढ़ते हैं अर्जुन ने कहा आपने जिन अत्यांत गुई आध्यात में क्विश्यों का मुझे उप्देश दिया है उसे सुनकर अब मेरा मोह दूर हो गया है रचुन ने पिचले अद्याइब सुना भगवान के बारे में और बगवान की भक्ति के बारे में सुना लेकिन पिचले अध्याय में जैसी अर्जुन वा लेकिन अभी प्रस्ट में उठता है कि अभी अर्जुन का मौत दूर हो गया तो भगवत कीता को यहीं पे समाफ हो जाना चाहिए था लेकिन अभी अर्चन ने बोला कि मेरा सारा मौत दूर हो गया तो इसका मतलब यह भगवत कीता को यहीं पे खतम हो जाना चाहिए था क्योंकि भगवत कीता कई लोग बोलते हैं कि भगवत कीता अर्जुन को युद्ध करने के लिए थी तो अर्जुन तो अभी थैयार हो गया और अर्जुन का मौ भी दूर हो गया तो फिर आगे भगवान भगवत क्यों रहे हैं मेरा सभी से प्रश्ण है कि यहां पर भगवत कीता को समाथ हो जाएं चीटा क्योंकि अर्जुन का मौ दूर हो गया लेकिन फिर भी भगवान अगे पूलते हैं तो ऐसा क्यों ऐसा क्या कारण है कि अभी पता सकता है अरे कृष्ण अभी लगवद आधी और है इसा क्यों है जोगों यह हम लोगों के लिए उन्होंने प्रशन किए थे और हमी का मौदूर करने के लिए भगवान बोरहे हैं तो यह हमारे लिए है अर्जुन का तो मुझा दूर हो गया था पर हम लोगों तो अभी भी दूर भी हुआ होगा इतना सुनने के बाद जी माताजीब बिलकुल सही उतर दी हमार किसी ने वहागवागवत गीता के लिए अगरेंट पर इसस लिए अर्जण का नाम पर लोगों हो egep सैय्सवागाव को अदूर वैसे लिए अर्जण को कभी भी अज्याननैं आसकताल थी क्योंकि कोड़ाकेश के मतलब लूगत इसे अग्यानता फर्शेट कर ली हो नहीनाब में कि अधार्य के लिए नहीं होते हैं पूरे विश्व की तरफ से देश की तरफ से पूछते हैं इसी प्रकार अर्जुन के अवे अर्जुन के प्रश्न होकर सभी जीवों की तरफ से भगवान से करता में बता है तो अबी अर्जुन का तो महुंद दूर हो घया लेकिन अभी कहीद नगई हमारे अंदर हम महांते हैं तो भगवान की भगवत्ता सिद्ध करने के लिए अर्जुन ने ये लिए अगी भगवान काओं और भगवान ने बहुत सारी चीजे बोली मेरे से उपर कोई भी परम सत्य नहीं है तो क्या हम भी भगवान बन सकते हैं ऐसे कोई इसलिए अरजुन क्या करना चाहता है अभी अरजुन भगवान की भगवता को सिन्द करना चाहता है जो जो बाते भगवान ने बोली है अभी भगवान वो दिखाएंगे तो इसी प्रकार अर्जुन वह भगवान की भगवत्ता सिद्ध करना चाहता है इसलिए भगवान क्या करेंगे अभी इपराथ दिखाएंगे तो अभी प्रुपाजी तात्वरे में क्या लिखते हैं जब अब जहां तक अर्जुन की बात है उसका कहना है कि उसका मोह दूर हो गया इसका आश्वत्तम दिव्यम आधी देवम अजयम दिवुन तो इस प्रकार बोल चुगा है कि आप परम प्रह्म हैं आप ही परम पुरुष है और आप सभी देवकाओं के आधी हैं किन्तु अब वहां सोचता है कि भले ही वहां कृष्ण को हर वस्तुवा कारण मान दे किन्तु द सब्सक्राइब करेगा कि आपने जो जो बाते बोली है उन्हें आप सिद्ध करके दिखाएं तो यह तो वह उनके सामने भगवान की भग्वता सिद्ध हो सके इसलिए अरजुन प्रश्ण कि अब आगे अर्जंत्याव होता है के कमल नेत्रों वाले मैंने हर जीवी दिकाई की उबस्तिती और गायव होने के बारे में विस्तार से आपसे सुना है जैसे कि आपकी अटूप महिमाओं के माध्यम से हैसुस किया है यह पुरुश्वत्तम है परमेश्वर यदे भी आपको मैं अ गिश्वर यदि आप सोचते है कि मैं आपके विश्वरूद को देखने में समर्थ हो सकता हूं तो गरपा करके मुझे अपना असीद विश्वरूद दिखाईए तो यहाँ पर हमें सीखना होगा अर्जुन से कि अर्जुन क्या कर रहा है अर्जुन भंगवान से प्रात्म नहीं कर रहा है तो यही हमारा बाव विह एक रखेसी है तो जैसे अगर आपको और राष्ट्रपती से मिलना है तो आप क्या करोगे आप उसे चैलेंज नहीं कर सकते कि यह तुम राष्टपती हो तो मेरे सामने आओ उसके लिए आपको क्या गन्ना पड़ेगा तुद राष्टपती से मिलना होगा उसके लिए आपकी योगयता होनी चाहिए और एक प्रक्रिया के द्वारा ही आप उसे मि लेकिन अभी भगवान के भगवान को अनंत कोटी प्रह्मांडों के राष्टपती है अनंत कोटी प्रह्मांडों के नायक है तो उनसे मिलने की प्रक्रिया है उनसे मिलने की एक योगयता होनी चाहिए वो प्रक्रिया कौन सी है वो है भक्ती की प्रक्रिया तो भगवान को ह प्रेम के और भक्ति की आंकों से तो इसी तरह हमें अर्जुन से सीखना होगा कि हमें क्या करना होगा अगर आपको देखना है तो उसके लिए आपने भगवान से प्रात्ना करनी होती है अरजुन ने बागवान कृष्ण से विष्वरूत दिखाने को कहा इसके हम कर्चा पहले कर चुके अरजुन को कि अर्जुन को क्रिष्ण पर संदे था नहीं पहले पूल चुक आप तो अर्जुन किर्षन को भागवान मांद तो से कृष्णन पर संद्ध ही नहीं था वहां खुद को खास मानता था यह भी कारण नहीं आर्जुन तो भगवान अपने आपको मानता है इसलिए विराटू दिखाने को बॉल रहा है अर्जुन क्यों बोल रहा है लोगों को समझाने के लिए जो सोचेंगे कि कि एक साधारण व्यक्ति विश्वरुख दिखाने को पहला कारण ही नहीं दूसरा कारण इसे के ताथ हम आगे बढ़ते हैं अभ अगर आप कल की अफतार की हम बात कर रहें तो कम से कम तीस से ज्यादा कर अभी भगवान के गूम रहे हैं तो लोग में भगवान करते हैं वह सोचते हैं कि जैसे भगवान तो बहुत सारे पाकंडी लोग भी गुंते हैं कल्यूद में और अभी जैसे मैंने बताएं तीस से ज्यादा कल की अफ़तार रहें लेकिन आमें इन लोगों से साथांत रहना होगा जिस तरह भागवान ने अर्जुन को बोला कि मैं ही सब कुछ हो मैं ही सब का परम पिता हूं तो अर्जुन ने क्या बोला भागवान से भिष्वरूक लिखाने को बोला थाकि हमान के भगवत्ता सिध्ध हो सके अगर आप हमें इंडिया ही दिखा दीजिए अपने शरीर में दिखा दीजिए चाहर आप जिस घर में आप रहते हैं वह ब्हर आप देखा देजी तो लोग नहीं कर पाएंगे क्यों क्यों भगवान नहीं है इसलिए में समझने होगा अर्जुन ने भगवान से इसलिए प्रश्म किया ताकि आगे जो कल्युक में लोग है वो साफदान रह सके कोई भगवान का अनुपरण करें उसको भगवान ना बोले तो अर्जुन ने भगवान की भगवत्ता शिद्धि करने के लिए यह बोला एक व्यक्ति प्रूपाजी के पास आता है और प्रूपाजी से बोलता है कि एक बाबा है वो उड़ सकते हवां में और वो बोल रहे कि वह भगवान है तो प्रूपाजी बोलते हैं इसमें कोई बड़ी बात नहीं चिडिया भी अवार में उड़ सकती है लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि वह भगवान है तो हमें समझना होगा हमें ऐसे लोगों से बचना होगा तो कई लोग क्या होता है कुछ सिद्धी उन्हें प्राप्त हो जाती इसके कारण हो अपने आपको भगवा अंदर है तो हमें समझना होगा जिस प्रकार अर्जुन ने भगवान की भगवत्त सिद्धी उसी प्रकार हमें भी ऐसे दोगों से प्रस्क्र करने चाहिए है कि अब बड़ान की पारे में अर्जुन को बताएं इस्ते पहले भगवान कई बार विराट रूप दिखा चुके हैं तो इससा पहले भगवान और विराद रूप दिखाया था जब दुरयोदन के पास जाते और उसके सभा में जाते तो मुख में ब्रह्मान ब्रहमांट के साथ जब ब्रह्मांट के साथ घठ भगवान मिटी खा रहे थे तो इस बड़ी बात नहीं है भगवार ने का ए अर्जुन ए पार्थ अब तुम मेरे अश्वने को सेगड़ों अजारों प्रकाश के दैवी तथा विवित रंगों वाले रूपों को देखो ए भारत लो तुम आधित्यों वसुओं रुद्रों अश्वनी गुमारों तथा अन्य दे देखना चाहते हो उसको यहां विश्वरूप दिखाने वाला है यहां एक ही स्थान पर चर अचर सब कुछ है किन्तु तुम मुझे अपनी इन आखो से नहीं देख सकते मैं तुम्हें दिव्यत चक्षू दे रहा हूं अब मेरे योग एश्वरे को देखो तो भगवान के इस विराट रूप में उन्हें सारे देवी देटाओं के दर्शन मिलते हैं और भगवान के शरीर में उनको ना केवल वर्तमान वलकि बहुत काल में जो गटित हो चुका पविश्य में जो होने वाला है वो भी उन्हें दिखाई देता है और एक ही स्तान पर बैठे-बैठे उसे पूर्ण चीजे नहीं देख सकते इसलिए भगवान क्या करते हैं उन्हें दिव्य चक्षू देते ताकि उस सारे स्रिष्टी को एक साथ देख सके तो जैसे आप अगर 3D मूवी देखने जाते हो तो 3D मूवी जब आप देखते हो तो उसके लिए आपको 3D चसमा पहन चक्षू बोला जाता है तो चरम चक्षू अपोन इंद्रियों में आते हैं उनकी एक सीमा होती है इसलिए अपोन इंद्रियों से हम पूर्ण को नहीं समझ सकते इसलिए भगवान ने क्या क्या उन्हें प्रकार कहकर महायोगेश्वर भगवान ने अर्जुन को अपना अर्जुन ने इस विष्वर रूप में असंक्या मुख असंक्या नेत्र तता चांधियों अश्चर में द्रश्च्च देखें यहां रूप अनेक दैवी आभूशनों से आलंकृत था और अनेक दैवी हतियार उठाए हुए था यहां दैवी मालाय किये थे और उस पर अने चर्क कर सके वेज्ब आकाष में एक सुर्य आता है पूरी रूप से बहुत पwr Правी देख सकते लिए अर्जुन को कि उस समय अर्जुन भागवान की विश्व रूप में एक ही इस्तान परिस्तित हजारों भागों में विवक्त प्रह्माण की अनंत अंचों को देख सका अभी जैसे लेकिन यहां पर अर्जुन को चैनल नहीं बदलना पड़ा अर्जुन सब चीज एक साथ देख सकता था वहां पर नहीं एक अलग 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 स्क्रीन में सब आ रहा था अर्जुन एक साथ यह सारी चीज़े देख सकता था तब मोहगरस्त एवां आश्चरेचे कि रोमांचित हुए अर्जुन ने प्रणाम करने के लिए मस्तक जुगाया और वहां हाथ जोड़कर भगवान से प्रात्ना करने लगा तो जब अर्जुन भगवान के इस विराठ देख रहा हूं मैं कमल पर आसीन ब्रह्मा शिव जी तदा समस्त रिशियों एवं दिव्य सर्कों को देख रहा हूं वश्यामी देवान तब देवदे तो अर्जुन बोलता है जैसे भगवान ने बोला कि मैं सारे देवी देवताओं का श्रोथ हूं हम आधी देवाना तो के छान यहां तक तक कि वभ्रहमा जी को भी कमल पर Istitता और 밑म रही अट्विश्वर मैं आपके शरी पहले है और जिनका अंत नहीं है आपके रूप को उसके चकाचोन के कारण देख पाना कठिन है क्योंकि वहां प्रजुलित अगनी की बाती अत्वा सूर्य के अपार प्रकाश की बाती चारों और फैल रहा है तो भी मैं स्टेजों में रूप को सर्वत्र देख रहा हूं जो अनेक मुकु फिर भी उसको देख वा रहा है क्योंकि उसके पास दिवेचक्षू है कि अभी अर्जुन आगे भागवान से बोलता है आप परम आत्य के वस्तु है आप इस ब्रह्मान के परम आधार है आप अव्यव तता पुराण पुरुश है आप सनातन धर्म के पालक भगवान यानि आपके मुक्से प्रजुलित अगनी निकलते और आपके देश से इस संपुण प्रह्मान को जलाते हुए देख रहा हूं यद्यपी आप एक है किंतु आप आकास तदा सारे लोगों एवं नेक उनके बीच समस्त आकास ले व्यात है ए महापुरुश आपकी इस अद्बुत प्रवेश कर रहा है उन पैसे कुछ अत्यंत बैवीत होकर हाद चोड़े आपकी प्रात्ना कर रहे हैं महर्शियों तदा सिद्धों के समुख कल्यान हो कहकर वैदिक श्रोतों का पाठ करते हुए आपकी स्तुदी कर रहे हैं अभी जो भगवान के विराठ रूप है उसको स इसलिए उनके पास दिवेश कर देख सकते तो लोग भगवान की विराठ रूप को देख रहे और वहां की सुधिया कर रहे हैं वह पूरी ब्रह्मान से मिलकर बनाएं इसलिए यहां पर भगवान के जो आखे उनके तुलना सूरे से और चंदर से की गई है क्योंकि भगवान के विरार्ट रूप पूरी बोधिक प्रक्रटी से मिलकर बना है यह महाबाव आपके इस अनेग मुख नेत्र पाहु जांग पाहु पेट तथा बयानक नातों वाले विरार्ट रूप को देखकर देवता गण सहीद सभी लोग अच्चनत विचलित है और उ जड़ा धारन कर पा रहा हूं नहीं मादसिक संतुलन पा रहा हूं उसको बिलकुल भी प्रसंददा नहीं होती इस बहुत ज्यादा वैवीत हो जाता है को और आगे अर्जुन भगवान का खाल रूप देखता है तो गाल रुप में भगवान क्या करते तरत्तरास्ट सारे तर अपने समस्त सहय कारों तट सभी एप aurait नressive युदह में प्रवेश कर रहे हैं उन में से कुंछ के सिरों को घंडीयों की अन्य करे में प्रती उसी प्रकार समस्त महान यह दा आपके प्रजरित मुखों में रूपक्षन कर रहे हैं तो अरज्वन ने कहा तो अरज्वन को कूँछ देखते हैं तो अरूप कि इस रूप में क्या कर रहें सभी को निगल रहे हैं तो यह आपका आकलो अश्मी समस्त जगतों को विनष्ट करने वाला काल मैं हूं और मैं यहां समस्त लोगों का विनाश करने आया हूं तुम्हारे अर्थाज पांड़ों के अलावा दोनों पक्षों के सारे योद्धा मेरे द्वारा बारे जाएंगे तो अभी भगवान अपना काल सुरू अर्जुन को दिखाते हैं और तो भागवान अर्जुन से बोलते हैं अर्जुन अथा उठो लड़ने के लिए तयार हो और यश अर्जित करो अपने शत्रों को जीत कर संपन राज्य का पोग करो यह सब मेरे द्वारा पहले ही मारे जा चुके हैं और हे साव्य साची तुम तो युद्य में केवल निमित मात्र हो वास्ता में यह सभी लोग मेरे द्वारा पहले ही मारे जा चुके हैं तो मेरा आप सभी से प्रश्ण है कि भगवान अर्जुन को कि इनको मैं पहले ही मार चुका हूं तो तुम क्या बनो तुम केवल एक निमित्त मात्र बनो यानि तुम इसका श्रिय लो तो ऐसा प्रभुजी जैसा कि प्रभुजी हम शुरू से सुनते और समझते आ रहे हैं कि भगवान सिर्फ अपने भगतों का यह चाते हैं तो अर्जुन जो है वो परम भक्त हैं उनका उनके दौराइब हम सभी को सब्झाना चाहते हैं कि हमारे कर्म क्या है भक्ति क्या है और ध्यान क्या है तो उनका यह सुके इस यह क्योंकि जैस्थ कोड़िक सारी ली मैं और इसी वज़ा से हम करने करते हैं जी जी माता जी ए यह हरे किसना निश्या माता जी हरे कि प्रभु जी शवक्ति यूद्ध चुल रहा है और अर्जों जो है वह उपाद आपक जो धर्म है वह भगवान ची चाहते हैं कि यह उसके द्वारा कराना था जी दन्यवाद मताजी तो अर्जुन भागवान के द्वारा शिक्षा देना चाहते हैं कि अपने करतब्य का पालंग कर लेकिन वास्तविक उत्तर है वो इसी स्लोक में भागवान ने चिपाया है तो भागवान क्या बोले अर्जुन को तस्पान उत्ष्टा यसो लबस्वा युद्ध करो और यश्ट अर्जित करो वागवान चाहते हैं उनके भक्तों का भी यश्ट पहले इसलिए भगवान का नाम चारो तरफ पहले हर को भगवान का नाम ले और ऑगवान के नाम का परचार करता है जैसे प्रुपाजी ने अपना पूरा जीवन विटा दिया व इसलिए उन्होंने क्या किया तो बहने के ब्रण के नाम का परचार हो पूरी दुनिया में पूरी श्रिष्टी में तो इसी परकार भगवान भी चाहते उनके भक्तों का भी यश्ट फैले तो बगवान भगवद गीता में बोलते चोटे अध्या में यह था मांपरपद्यन पे ताम सपह बजा में हम तो जो जिस भाव से मेरी शरण ग्रहन करता है मैं भी उसी भाव से उसके साथ आधान प्रदान करता हूं तो अगर हम चाहते हैं गवान का यश घयले तो फिरले मेरे बसका आभी गुर्ण ओषर बादन करते हैं तक only मादने के वह आनसे अधा भिनमें लेकिन लेकिन बगवान करते हैं सब को सेवा में लगाते तकि उनका यस पहले पादर चाहते हैं तो जैसे एक डॉप्टर होता है डॉप्टर क्या करता है डॉप्टर को अगर ओप्रेशन करना है तो अगर एक चाकू है अगर फिर बनाना चा रहे और अगर अर्जू यूद नहीं करेगा तो क्या वह लोग नहीं मरेंगे उसकता आपस में जगड़ कर मर जाए या हो सकता हो किसी और कारण से मर जाते हैं तो उनके जो करम हैं उनके अनुसार उनकी मृत्यों नहीं ही है लेकिन लहां चाहते कि अर्जुन इसका स्रेले क्यों एक अर्जुनका यह स्पहले बगवान के बध्थों और जब बाकी लोग अरजुन के बारे में पड़ेगी किस प्रकाद अरजुन ने बहान की सेवा की तो बाकी लोग भी भगवान की प्रक्ति करें अब भगवान आगे क्या बोलते हैं? विराठ रूम बहुत ज्यादा भैवीत हो जाता है तो अरुश्व का फहरे मानने के लिए बागवान अरविवाक्शक्ता नहीं है मैं तुमको माने नहीं आया, बल्र हि को मारने आया हूँ इसे लिए उमें करने की पिल्कुल भी आवशक्ता नहीं है तुम युद्द करो तुम इसमें नहीं मारे जाओगे बाकी योदा इसमें मारे जाएंगे तंजय ने दृतराज से कहा हे राजा भगवान के मुख से इन वचनों को सुनकर कापतेवे अर्जुन ने हाथ जोड़कर उन्हें बारंबार नमस्कार किया फिर उनसे भैवीत होकर अवरुदुस्वर में कृष्ण से इस प्रकार कहा अर्जुन ने का हे रिशिकेस आपके न अब जो असुर है उनके पास भी चक्सु होते हैं तब ही तो लोग देवतां से युद्ध कर पाते हैं तो लेकिन वह क्या करते हैं वह बहुत ही ज़्यादा भैवीत पहुंचाते हैं उनको लगता है कि जैसे उनका काल अब समीप आ गया तो लोग इधर उधर भागने लग तो इसलिए भगवान को आधि स्रिष्टा बोल गया है तो फिर आपको साधर नमस्कार क्यों ने करें हैं अक्षर कारणों के कारण तथा इस बहुतिक जगत से परें आप इतने महान हैं तो क्यों ना कोई आपको नमस्कार करें तो यानि आप स्वावी ग्रूप से हमारे स् सबकुछ है जो जानने योग्या है तो बोल रहें आप सबकुछ जानते हैं और आप ही जानने योग्या है आप बहुत ही क्मॉनों से परें परम आश्रे है यह अनंतर रूप यहां संपूर्ट त्रिष्ट्यय यगत आपसे व्याप्त है तो इस प्रगार अर्जुन भगव आपको अपना मित्र मानते हुए मैंने हट पूर्वक आपको हे कृष्ण हे यादव हे सखा जहते संब्धनों से पुकारा है क्योंकि मैं आपकी महिमा को नहीं जानता था मैंने मूर्ता वर्ष या प्रेम वर्ष जो भी किया क्रपया उसके लिए मुझे छमा कर दे यहीं नहीं मैंने कई बार आराम करते समय एक साथ लेटे हुए या साथ साथ खाते या बैठे हुए कभी अकेले तो कभी अनेग मित्रों के समक्ष आपका अनादर किया है यह अच्य पर मैं तो आपको अपना मित्र मानता था लेकिन आप तो परम पुरुष है को परम ढगवान और आपके साथ ही खाता और आप कभी-कभी-कभी-की साथ ही सो जाता था और क्या करता था कभी-कभी में आपका उपास भी उड़ाता था सारे मित्रों के सामगे तो इस प्रकार मेरे से गल्दी हो गई कर्पया मुझे शमा कर दें तो यहां पर अर्जुन धागवान जे शमा मांगता है तो मेरा यहां पर आप सभी से प्रश्न है तो देखते हैं आप क्या उत्तर करते हैं यहां पर अर्जुन बोला है कि मुझे शमा कर दीजिए मुझे पता नहीं था कि आप पर भगवान है तो मेरा आप सभी से प्रश्न है कि जो भगवान के भकतोते वो बश्चों पटा नहीं होता कि जो भगवान है वो भगवान है जैसे यह सोदम नहीं पता नहीं होता कि भगवान बगवान हैं तो फिर दोनों में अंतर क्या है को बता सकते हैं कि यहां पर अर्जुन फ़ी नहीं पता था कि वहां मंते लिए ब सअलगान अचाराप प्यों है और भगवान को सब्सज़ collecting में नहीं कि अधिक प्रभु जी तो अगर व्रति उनके मन के भाव कर दोस्तों का अगर मजाग भी उड़ाते हैं तो लेकिन हमारे पीछे उसमें प्रेम होता है मतलब दोस्ती होती है अपनापन होता है मजाग में भी एक उसके प्रती जो भाव है वो दूसरा होता है और जो हम होता है कि मैं शक्ति बरुम में अपने सिवा किसी और आपके कहरेंकी जरी जैसे जो भक्त होते हैं जो अपने माता जो सुदा पुत्र को रूप में उनको चाहती थी तो उनका जो भाव तो प्रेम था उनको पुत्र के पति तो इसलिए उच्छाती दुगे मेरे फूत्रा है उनको शब बुल गये देखिये बगवान इसी तरह से वह अपने आपको दास मांते हैं आप दास मांते में हमें थैसर लोग जो है उनसे एक नहीं हो पिर भी पासी तो भी आम सुदित नूजी को सुनते हैं आगो तो बिल्कुल तर दिया माताजी ने और पुझी ने कि दोनों में बावना कांतर होता है जो भगवान के बक्त भी होते हैं वो भगवान को भगवान नहीं मानते हैं जो असुर होते हैं वो भगवान को भगवान नहीं मानते हैं तो जो भगवान के बक्त होते हैं प्रेम के कारण भगवान को भगवान नहीं मानते हैं तो इतना अधिक प्रेम करते हैं भगवान से कि वो भगवान को भगवान नहीं मा और वहीं भगवां से अनेक रसों में जूड़ते हैं जैसे बात्साय रस हो गया उस में यह सुशुदा मता और यह सवी इस norm nelas मेरीव है और साखॱरी में अर्चुन आती है अगोफियः और भथनिया है मादूर्य रस वहाइा यह सभी मादूर्य रस्ट थो भगवान से मलगलग रसमें जूड़ सकते हैं तो हम बोता आगए बढग से जुड़ सकते हैं dan लेकिन अपने मां के सामने होगा होगा अपनी मां के सामने हो एक पेटा रहता है क्योंकि मां उन्से क्या करती है बहुत ज्यादा प्रेम करती है तो मां उन्हें इस तरह नहीं समझती कि प्रजान मंत्री इस तरह उनके साथ विवार नहीं करती क्यों कि उनसे बहुत ज्यादा प्रेम करती है इसी प्रकार भगवान भगवान है अनत्वोटी ब्रह्मान के ना पहले कभी न देखे गए आपकी विराठ रूत का दर्शन करके मैं पुल्कित हो रहा हूं किन्तु साथ ही मेरा मन भैवीत हो रहा है अत्या आप मुझे पर कृपा करें है देवेश है जगनिवास अपना पुरुश्रत्म भगवत सुरूत पुना दिखाए तो जो भगवान के भगवान के एश्वरे से अकर्षित नहीं होते तो जब अपना विराठ रूप दिखाए तो अर्जुन को अच्छा लगा लेकिन अर्जुन प्रसंद में नहीं हुआ अधिक सानदों को पसंद नहीं हुआ बलकि अर्जुन अंत्र में भैवीत हो जाता है इसलिए भगवान हाथों में शंक चक्र गदा तता पद्म धारण किये हो मैं उसी रूप को देखने की इच्छा करता हूं एक रुक्स्रेष्ट तुमसे पूरू मेरे विश्वरूप को किसी ने नहीं देखा तो भगवान अर्जुन को बताते हैं क्योंकि मैं ना तो वेदात्यम द्वारा न देख सकते हैं तो मेरे भयानत रूप को देखकर अठ्यद्विचलित एवं मोहित हो गए हो अब इससे समाप्त करता हूं हे मेरे भग्त तुम समस्त चिंताओं से पुना मुक्त हो जाओ तुम शांत चित्थ से अब अपना इच्छित रूप देख सकते हो तो या भगवान अर्जुन को क्या करते हैं अर्जुन के कहने पर भगवान उनको विश्णों रूप दिखाते हैं चतुरगुज रूप और उसके बाद अंत में भगवान अपने दुईबुच श्याम सुन्दर रूप में वापस आ जाते हैं संजय ने दृतरास्ते कहा अर्जुन से इस प अर्जुन ने कृष्ण को उनके आधी रूप में देखा तो कहा है जनार्दन आपके इस सुन्दर मानेवीय रूप को देखकर मैं अब इस्तिर्चित हूं और मैंने अपनी प्राकृत अवस्ता प्राप्त कर ली है तो अभी क्या करता है जब अर्जुन भगवान के जाम्सूंदर लूप दिखाईए तक ऐसे हुगा माली कि आपको मित्र हैुचार और आपको पता का या चार पहर आख चार सिर नहीं और आतो जब सावनें रूप में आपके सांधा थे तब आफ यद्वान के यह स्वरे तो देखता है कि लेकिन वह इतना ज्यादा प्रसंद नहीं होता तो भगवान के वक्त बगवान के एश्वरे से इतनी ज्यादा आकरशिप में देखना चाहते हैं जैसे कि मैं आपको उधारन देता हूं आपको कोई मित रहें और वह बहुत बड़ी कमपणी का मालिक है लेकिन जब आप उस लेकिन जब आपका मित्र घर पे होता है तो वहां पे घर पे आप क्या कर सकते हैं उसके साथ खेल सकते हैं लेकिन जब तो अरजुन ने जब खेला रूप को देखा तो अर्जुन इतना अधिक परसने नहीं हुआ लेकिन जब भगवान ने अपना श्याम चुंदर रूप दिखाया, तो अर्जुन ने क्या बोला, मैं पुना अपनी प्राकर्ट अवस्ता को प्राप्त कर चुका हूँ, तो यानि अर्जुन दुबार से प्रसन हो जाता है, और अर्जुन की चिंताय सारी दूर हो जाती है, शी भगवान ने कहा, हे अर्जुन, तुम मेरे जिस रूप को इस समय देख रहे हो, उसे देख पाना अत्यंत दुस्कर है, यहां तक कि देवता भी इस अत्यंत प्रिय रूप को देखने की ताथपे रहते हैं, तो भगवान को अगर श्याम चुंदर रूप को देखना है, जैसे कि प्रधान मंत्री है, प्रधान मंत्री अपने कारेले में क्या करता है, ओपिस में क्या करते हैं, और वो जब लोग सबा जाते हैं, वहां पे क्या करते हैं, वो सबको पता रहता है, सारे लोग देख सकते हैं, और वहां पे सभी लोग उनका आधर करते हैं, हाथ वहां पर सभी देवताँ उनके पास जाते उनसे प्रणाम करते लेंगिन अपने घर में अपने धाम में उते वहां पे केवल उनके शुद्वक्ती जा सकते हैं इसलिए भगवान को जो श्याम, चुंदर रूप है वो क्या है भगवान बोते हैं सू दूर्दर्शम इदम रू करते हैं और भगवान आगे बताते कि किस प्रकार हम भी इसके दर्शन कर सकते हैं तो अगर हमें भगवान के स्याम संदर रोप के दर्शन करने लागों बोलते हैं के वल अनन्य भक्ती द्वारा ही मुझे उस रूप में तुम्हारे शमक्ष खड़ा और इसी प्रकार मेरा शाक्षा दर्शन भी किया जा सकता है केवल इसी विदी से तुम मेरे ज्ञान के रहस्ते को पा सकते हैं तो भगवान अर्जुन को बोलते हैं कि जिस रूप में तुम मुझे देख रहे हो इस रूप में केवल शुद्ध भक्ति ही मुझे देख सकते हैं देवता भी इस रूप को नहीं देख सकते तो देवता भी भगवान के इस रूप को देखने की ताथ में रहते हैं लेकिन भगवान के वक्त आसानी से उनको इस रूप में देख सकते हैं भक्तिया तु अनन्य शक्या तो अनन्य वक्ति के द्वारा ही हम भगवान कृष्ण के जे आम सुन्दरूस के दर्शन कर सकते हैं कंचिक हैं इस नहरत फिराल देग अंतिम शलोक के साथ पिए आखेन में तो बाती है और इसके बाद कर्म करता है मत कर्म करता है जो मेरे लिए करम करता है जो मुझे ही जीवन का लक्ष्य समझता है और जो प्रतिक जीव से मैत्री भाव रखता है निर्वेर शर्वगूतेश्यू यानि जो सभी को भगवान के अंश्य के रूप में देखता है वह निश्या ही मुझे प्राफ्त करता है तो इस प्रकार भगवान अपनी भक्ति की मह करते हैं तो भगवान में पताया कि सब्सक्राइब कि वह उनके श्याम सुंदर रूप के दर्शन किये जा सकते हैं और भगवान को समझा जा सकता है लेकिन बगवान कल के अध्याएं वह बताएंगे तो दो कल का दियाएं बहुत ही महत्वपूर होने वाला है और कल का अध तो आप थोड़ा समय निकाल लिए और विशेशकर सुबह का समय हमें निकालना होगा और एक माला हरे कृष्ण मामंतर का जब आप आरम कर सकते हैं तो भगवान को आपसे पुछ निए भगवान को ना आपसे बहुत ज्यादा एश्वरे चीए भगवान के नाम का जब करिए भगवान और भगवान के नाम में कोई भी अंतर नहीं है और जो पदंपुरान उसमें कहा गया है नाम चिंता मनी कृष्णा चैतने रसे विग्रहा और नित्य सुट्व नित्य मुक्डव अभिन्नत्म नाम नाविना नाम और नामी में कोई इंतर नहीं है तो भगवान और भगवान के नाम में कोई अंतर नहीं है यह सारे थो का सार है और नित्यशिद्वों नित्यमिट्व अबिनत्यमिन दोनों में कोई अंतर नहीं है इसे रहे थों में क्या करना है वह बगवांका नाम'T दोगा कोई अंतर नहीं है तो इसी के साथ या अध्याय समावत होता है अर्जुन एक बार आप इसका शाराज जा लेते तो अर्जुन ने भगवान से विश्वरूप दिखाने के लिए बोला उसके बाद भगवान अपने विश्वरूप का वर्णन करते हैं और फिर अर्जुन भी हम अर्जुन को बाना अपना वोदिल बीकाते हैं कि किस प्रकात हम भगवान और जान सकते हैं अध्यार थमावत होता है अंत्यमे प्रुपाजी क्या बोलते हैं उसको समझेगे सारांज किया है कि कृष्ण ने अपने शण भंगुर विश्वरूप के साथ साथ काल रूप जो सब यहां पर बगाझस कर दिए हैं इस वो और यहांई तो पहले वह वह भी साथे द्धाम में रहते हैं बागवान के रूप में रहते हैं जितने भी रूप है तो बहुत के लिए करशन का कोई अन्य रूप उतना मेहत्सकूर नहीं त्रा की मूल तो बुझी श्यामसुंदर रूप है है कि짝 क्योंकि शाम सुंदर रूप में हम भगजमान से अने मित्र को देखना चाहता है उसके आशवर्य से उसको ज्शाधा को um के साथ रस बिगर यह वह स्यादा नहीं कर gev्र्भाने कर लिए और कुछ भी नहीं देख सकते आता है मनुष्य को समझ लेना चाहिए कि इस ब्यारवे अध्या का ताथ यही है कि किर्ष्ण का रूप ही सर्वो परी है एवं परंसार है तो भगवान का रूप शाष्वत है तो यह हमें इस अध्याय से या पिर आप चैट में लिख सकते हैं जी तन्वय प्रभुजी जो संज्य थे उन्होंने भी विश्वरूप देखा तभी थो उन्होंने क्योंकि उनके पास भी दिव्य दृष्टी व्याद देव जी ने दी अंतर में वह बताते भी हैं तो दिव्य दृष्टी के कारण ही व अपनी जगह से ही वो सारा जो भी युद्ध चेत्र में हो रहा था वो दिव्य चक्षू से देख पा रहे थे क्योंकि चरम चक्षू से अग्वान की विराद्व को देख पाना कटी नहीं हुआ है जी जोती माताजी सालिगराम की कथा अगर हम सुनाएंगे अभी तो उसमे पार्ट माला की रिकोर्डिंग आप अगर यूट्यूब पर सर्च करेंगे प्रुपाथ चैंटिंग अरेकृष्ण महामंत्र तो उसमें आपको मिल जाएगी निशा मताजी बोली को बेरी साथ लगाया जाता है कि माताजी यह दी Find this और भगवान करें और जब ह hen limo करी सब्सक्राइब और तुल्सी माता है वो क्या है उनकी भक्ति कर रही है बग्माद के sto रहे हमें हमेशा समर्थित रहती है तो भघ्वान और उनके भक्तों के और उनकी बहकती के बारे में बताता है तो इसलिए हम ऐसे तिलक लगाते हैं और तिलक जो संपरदाय की पैचान होती है। तो उसके ड्रेस से आपको पता लग जाता है उसके उनिफॉम देखके उसकी उनिफॉम पर लिखा रहता है स्कूल का था इसी प्रगार जो तिलक होती है वो अलग-अलग संपरद्दाइयों के अलग-अलग तिलक होते हैं उनकी पैचान होते हैं एका अधरशी के दिन क्या खाना चता है एका अधरशी के दिन अनाज नहीं खाना चाहिए फ्ल है और सबची ऐसकते हैं जो पक्राइए और ठárस कर च्छिए उन सब्सक्तर करते हैं एक च्री आप यह डुद्दी शक्ते ऑनाजWhen सब्जी इखागते हैं उबाल के बस आपको उस दिन दाल और अनाज नहीं थाणा है महताजी दी महताजी, है ची तर्मया प्रगुजी, हरे किसना राकी महताजी आपको प्रश्न है हरे कृष्णा गुरुजी, गुरुजी हमारा पतस्निय है कि जैसे एक माला या सॉला माला जो भी बोलते हैं, तो वो तो अपना एक टाइमिंग या उसके अनुशार करते हैं, लेकिन किसी भी मंत्र को अगर मांसी कृप से जब अनवरत जाप चलते रहता है, तो अगर बीज म जी माताजी, सही है, तो वहां पर करना चाहिए और नहीं करना चाहिए इस तरह का भी, तो क्या वैसा में वो कोई किसी तरह? कि भागवान का नाम किसी भी अवस्ता में ले सकते हैं, किसी भी समय हम ले सकते हैं, तो कि भागवान का नाम अभी मैंने रहाज़ा है ध्योड़ती उध्ये सुध मोगा जिद्ये और भी gider कर सकते हैं, जी धन्यवासूदी है शी YouTube प्रिया माताजी स्कॉर्स को आभी बार कर चुगी है अच्छा लगाए चारिफ होस्त के माम के निती का क्या अउर्थ होता है प्रूब ले या और माम मेटी मतलब गजय प्राप्त करते हैं तो-डी है कि अरे किश्णा गंस जाने के कब सेल एक माला करती थी अभिग दूमाला करती हो तो कभी कभी मुचे ले घर जेए हैं ओ दूमाला कर्ति हो तो तब आपयोगे मुझे सामके टाइम न भी तो तब दूमाला करते हूं तो ऐसे कि गलत होगा, जैसे मैं दो मला करती हूँ, लेकिन वो तो डेली में नहीं कर पाऊंगी शायद, पता नहीं बात में होगा या नहीं होगा, लेकिन वो कभी कभी ऐसे मन में होते हैं, जाभी तो बैची हूँ, तो एक मला करो, एक मला करो, ऐसे feelings होती हैं, आप कभी भी लेकिन अभी आपको कम से कम एक माला करनी होगी और इतना आपको द्रेड निश्चय रखना होगा कि अड़े मदलब होता है जो कभी भी अपने पाथ से नहीं चूपता या फिर अपने बहुतों को प्रेम प्रदान कने से नहीं तो महत्ता नहीं थो हम देखके संसार में क्या होता है संसार में कोई आज प्रदान मंतरी है कल कोई और हो GUY आज राष्टेपती है कल कोई और होगा या फिर आप कोई भी जोब कर रहे हैं आपको उसे रिटायर होना पड़ेगा तो आप उस पद पर हमेशा नहीं रहते हैं तो संसारिक पद क्या है वो शनिक है लेकिन जो भगवान का पद है भगवान का पद ऐसा नहीं है कि आज तो इनका है क्योंकि भगवान ही रहते हैं चीवात्मा कभी भगवान नहीं हमेशा गासेिक việc देराख परभवान हीं तो सब्सक्रिखमा अच्छश्रे ठासे कि मूंकर मेरी तो ऊंद वी गृश्ण लोग करते हैं लिकिन जो कृष्टन लोग है जो मस्लीम लोग है वो तो भगबंसी kitchen का नामने ही लेते तो उन लोग कैसे उधर की माता जी अलग अलग भागवान के लिक अलग मतलब हैं तो वे से ।ह मतलब होता इसी ही प्रकार जो आगरा जो सब्ट that क्रियुक वर्ड कि 5 ड करता है किसी प्रकार जो अलग अलग मतलब के सबसे ढयालगा 6 लेकिन प्रवक्राण के नाम बगवान की सब को पता है बगवान डयालू है और बगवान सर्वक्राण करते हैं वो किसी को नहीं पता वो केवल बागवान के बद्टों को ही पता है तो इसलिए श्रिमत भागुता में हमें उसका पूरा विबरण मिलता है था कि ने आपके तो है मंटे पड़ रहे हैं उसके लिए सब्सक्रिकित लोग नहीं पड़ पा रहे हैं भी यह माताजी आप सश्र्छ कर सकते हैं कि अब मैस आप गूंगल पर सर्च करूँ वैसलिक वहां पर आज आएगा वह सैंच लाइबरेडिफिती लेड ओपा सब्सक्राइब कि आज जाएगा हाँ अरे क्रिशन प्रबुजी, मेरी कर दो है कि जब हम Eashwar को मानव रूप में देखते हैं और उसी Eashwar को निराकार रूप ही जानते हैं, तो दोनों में बहुत स्थिंश हैं तो किस रूप में इश्वर को एकसेप्ट करना आसान होता है जिसे मेरे कृष्ण की सामने मैंने मंदिर में मुर्थी है लेकिन फिर भी इश्वर आखों के सामने वो छवी के रूप में नहीं आते हैं ऐसा क्यों होता है वाले वाले वहान से अरजब पूसता है कि यह लोग आपको साक्षात रूप में आप से जुड़ना चाहते हैं तो दोनों में से कौन अधिक श्रेयस करें तो आप मुझे बताएए और दोनों में से सबसे सरल्विदी कौनसी है तो इसके बाद बन बताएंगे कल के अध्याय म तो आपके जो प्रस्ते हैं पहले ही पूछ होगे इसलिए अर्जन को थ्यान से पूछेगा तो अभी अगर मैं आपको बताऊंगा फिर कल आपका इंट्रेस्ट खतम हो जाएगा कल आपकी रुची फोड़ी कब हो जाएगी इसलिए सस्पेंस बनाए रखना चाहिए कल के अध सबसे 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 योग कोंता है वह बगवान से रागे बताते हैं किस प्रकार कौन से रूप में भगवान से जूड़ना चाहिए और कौन सी विधी कैथी हैं उसके बारे में अब गलता करेंगे मुल्ड़ना चाहिए जाएगा सबसे सबसे अधि इसे के साथ हम आज कया अजयाएगा सबसे करते हैं तो जैन्य वादा आप तबीगा अंचाका पारो भी शा रिपास नुए बचा पतिताव न पावनिभ्यू वैस्नभी व्यू नमू नमा आप नंको दिवाशना मुझी है किज स्टॉक्षों किज से उंट जिए है और खिसना और नवाशना नवाशना किज से बच्छा है